कि आंप 먀न प्डियां के कुछ इंपॉर्टेंट को लेते हैं जो कि इंप में सारेPalos वेलट्स में चाहिए अब 12 में ओ California में सब्सक्राइबस अब कशुण से सारे भार्ट हमें मिलते हैं तुझ उन सारे इंपॉर्टेंट वेलट्स को आवज एक साथ देखते हैं देखें, suppose कि तीन फ्रेंड हैं, A, B and C, तीनों ने मिलके ऐसा किया, कि तीनों ने मिलके सोचा कि एक ऐसा काम करते हैं, कि जिससे अपने महले का या अपने एरिया का कुछ कल्यान हो, वेलफेर के लिए, तीनों ने, suppose इन तीनों ने ये सोचा कि एक लिए खोलते हैं, छोटा सा, जिसमें सारे बच्चे आखर के प्री में बढ़ सकेंगे, तो ये तीन जो मेंबर थे, इन तीनों लोगों ने बोला, कि हम तीनों को तो उसके लिए पैसा देना होगा, तो उन लोगों ने decide कि पान सो रुपया पर एयर, ये तीनों लोग मिल करके देंगे, फाइवंटे रुपीस पर एयर, ठीक है, अब ये फिप्टीन हंडे रुपीस आने लग गई, इस तीनों ने पर एयर ये फाइवंडे रुपीस देना, इस्टार्ट कर दिया, उसके बा काम कर रहे है, इस दी ने कहा किया, कि आ करके उसने 200 रुपे ऐसे ही दे दिया, अब यहां में याद रखना है कि इसने जो पैसा दिया है, वो ज़रूरी नहीं है कि वो फिल देगा या नहीं दिया, लेकिन ये लोग पर एयर इतना पैसा दे रहे है, तो ये जो है अच्छा पैसे देना चाहरा हूँ, सपोज 1,000 रुपीस, लेकि मेरा ये इंटेंसन है कि आप इन सारे पैसों से सिर्फ बच्चों के लिए चेयर खरीदें, जिस पे वो बैठ करके comfortable हो सके और पढ़ सके, तो इन्हों ने ये ठा कि इस 1000 रुपे का चेयर खरीद रहे है, चेयर के जिन्होंने मिल के start किया था, they are known as members, वैसे व्यक्ति जिन्होंने start किया और जिन्हें पैसे per year या एक जो time उन्होंने specific किया है, कि इतने दिनों पैसे देना है, वो सारे लोग member कहलाते है, so ABC are members, क्यों? क्योंकि इन्हें per year पैसे वहाँ पे donate करने है, और member जब पैसा देता है, यह member के द्वारा दिया गया पैसा है, this money which is given by the members, that is called subscription, तो first word of NPO that is called subscription, पहला, subscription क्या है, member के द्वारा given amount, जो है subscription गया लाता है, so subscription कब आएगा, per year आसकता है, half yearly आसकता है, जो भी decision हुआ होगा, उसके recording, अब देखें, D यहाँ पर पर मंथ पैसा नहीं दे रहा है, D का पर मंथ पैसा नहीं आ रहा है, so he is not a member, और जब member को छोर करके, कोई दूसरा वेक्षी ऐसे ही randomly आ करके पैसा दे जाए, that is called, the second word, that is called donation, this one is donation, the amount which is given by the members, that is called subscription, and amount which is given by the another person, who are not a member, that is called donation, then after, अब देखें, E, E ने तो पैसा दिया है, that is called donation, this is also called donation, because E is not a member of that organization, but, उसलिए ये बोला कि हमारे पैसे से आपको chair खरीदना है, now look one thing, D ने जो लोक ये दिया है donation, इससे वो book खरी सकता है, chair भी खरी सकता है, या कोई भी काम कर सकता है, लेकिन E ने जो पैसा दिया है, उसने बोला है, कि chair ही खरीदना है, so, चोकि ये member है नहीं, तो इसलिए इसका पैसा भी donation कहला आएगा, लेकिन इसने किसी एक special काम के लिए पैसा दिया है, तो इसको एक अलग नाम दे देते हैं, that is called specific donation, तो देखिए, तीन words जो आपको NPO में हर जगा मिलता है, वो clear हो गए, subscription, donation and a specific donation, subscription is those amount which is given by the members, second donation, वैसा पैसा पैसा जो member के द्वारा नहीं दिया गया है, and third one, a specific donation, वैसा donation, जो कि member के द्वारा नहीं दिया गया, लेकिन इसलिए दिया गया है, कि उससे कोई एक business का रिकिया जाए, एक निश्चित का रिकिया जाए, तो that is called a specific donation, तो three words are clear, first is, subscription, second word, donation, third word, specific donation, now, तीन चीज़े clear होगी, अब एक और चौथा word देखते हैं, जैसे ये तीन मेंबर हैं, जिन्हें पर येर पैसा देना है, 500 रूपीज, and they are known as the members, कभी-कभी, organization किसी एक व्यक्ति को, या तो outsider हो, या member हो, उसे एक चीज़ ओफर करती है, कि आप lump sum कोई amount पे करिये, और lifetime के लिए आप member बन जाएए, सबोज इस organization ने बोला, कि अगर आप 25,000 रूपीज देते हैं, कोई भी, तो आप lifetime member बन जाएए, तो अगर किसी ने, सबोज याँ पर मैं लेता हूँ, इस ने जो amount दिया है, जैसे यह लोग 500 पर यह दे रहे हैं, इन्होंने एक बार में दे दिया, तो इस amount is known as lifetime membership fee, तो फोर्थ वर्ड, वर्ड एन्प्यों को lifetime membership fee, जो कि एक partner के द्वारा, sorry, एक member के द्वारा दिया गया, जो कि लंसम में मॉट में है, अब इसे per year पैसे देनी की जरुरत नहीं है, तो इस इस कॉल lifetime membership fee, donation, specific donation, life membership fee and subscription, चार वर्ड क्लेर हो गए, life membership fee, नौदर फिप्ट वर्ड, फिप्ट वर्ड इस लिजेसी, यह वर्ड जो है, इसे हिन्दी में कहा जाता है कि अगर कोई बैक्ती अपने बढ़ने के बाल, अपनी विलिंग से, अपनी पूरी सारी संपत्ती दे दे, that is called legacy, तो कभी-कभी ऐसा होता है कि किसी organization को किसी वैक्ती के द्वारा पूरा का पूरा उसका वसीहत, उसकी पूरी संपत्ती उसके विलिंग से दे दी जाती है, मढ़ने के बाद या मढ़ने से पहने, तो यह एमोट जब हमारे पास receive होता है, यह जो पैसा receive होता है, legacy जो, legacy is a capital receipt, why? It is a capital receipt, because it is not a one-time, it is not a recurring receipt, यह बार बार नहीं मिलता, कई दिनों पे मिलता है, इसकी recurring नहीं है, ज्यादा यह मिलता नहीं है, So it is a capital nature receipt, and this will be written in a balanced receipt, क्योंकि यह capital receipt है, बार बार नहीं मिलता है, what is legacy? किसी व्यक्ति के द्वारा उसकी पूरी वसियत उसके जीने से पहले या मढ़ने के बार, अगर पूरी की पूरी दे दी जाती है, that is called legacy, and it is a capital receipt, So it is given in a balanced receipt, and it is a liability, it is a liability, so fifth word is legacy, right? Now, next word, that is intense fee, or admission fee, Intense fee or admission fee is that amount, just a moment, Now, sixth number, that is entrance fee, या फिर इसी का दूसरा नाम है, admission fee, अब ये जो है, ये किस nature का है, ये इसमें है, दो तरह की बाते आती है, कई जगा इसे revenue nature माना जाता है, और कई जगा इसे capital nature का माना जाता है, तो इसको एक हम concept लेते है revenue में, और एक लेते है capital में, चुकि ये एक ऐसा है, intense fee को पहले देखते हैं, जैसे कोई member आता है, कोई admission fee है, one time payment है ये, कि हमें admission लेना है, one time payment है, तो one time payment होने के वज़ा से, कई लोग इसे capital receipt मानते है, चुकि ये बार बार नहीं आता है, one time payment है, one time payment है, इसका, it is not a recurring, so it is, तो कुछ ऐसे पक्ष है जो इसे capital receipt के मानते है, क्योंकि उनका ये कहना है कि ये बार बार नहीं मिलता, one time receipt है, तो capital मानने के वज़से, वैंसे case में इसको ले जाते हैं हो, balance it में, लेकिन कई लोगों का ये कहना है कि intense fee या admission fee जो है, वो काफी small amount है, बहुत ही small amount है, तो चुकि small amount होने के वज़़ा से, इसे revenue receipt कई जगा मानी जाती है, और जहां पर revenue receipt मानी जाती है, वहाँ पर normally ये income and expenditure account बजाएगा, कई question में आपको ये चीज़ clear क्या रहेगा कि intense fee को क्या मानना है, revenue receipt मानना है या capital receipt मानना है, लेकिन जहां पर ये चीज़ cleared ना हो, अगर amount चोटा है, तो that will be a revenue receipt, अगर amount काफी जादा है, तो आप capital receipt में मानेंगे, लेकिन normally जो question आएगी, अगर कोई उसमें आपको नहीं दिया हुआ है data, तो revenue receipt ही लेके चलना है, maximum question आपको कह देगा 50%, 20%, 30% को capitalize करिये, या revenue के रूप में उसको रखिये, तो वो question के ओपर depend करेगा, तो we have discussed the five words, one is subscription, donation, specific donation, like membership fee, legacy and then after, intense fee and admission fee, next question से हमें start, next video में हमें start करा है, जिसमें हम देखेंगे कि subscription और जितनी भी receipt है, जो भी चीज़े है, like subscription कम हो गया, salary कम हो गया, इस सब की adjustment कैसे होगी, adjustment means कहां पर रहता है कि auto standing subscription, advanced subscription, तो उसको किस तरह के से income expenditure में adjust करना है, वो next video में सीखते हैं, तब तक के लिए, thank you.